नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Codevidyalaya पे। मैं हूं सत्या और लास्ट वीडियो में हम लोग यहाँ पे Fluent Validation का यूज़ करके Validator क्लास हम लोग क्रिएट किए थे। अभी एक और चीज़ करते हैं, डिटेल मतलब अपडेट पे जाने से पहले क्या करेंगे हम लोग, सपोज ये CategoryName जो है ऑलरेडी एग्जिस्ट है डेटाबेस में, तो हम लोग को उसको भी वैलिडेट करना है, तो उसको कैसे वैलिडेट करेंगे, ठीक है। उसको भी हम लोग क्या करेंगे, अपना क्रिएट Category Validation के अंदर जाएंगे, ठीक है, कमांड Validator के अंदर, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक मैं और रूल ऐड करेंगे, रूल। तो यहाँ पे एक और हम लोग रूल ऐड करेंगे, रूल फॉर, इसके अंदर भी हम लोग क्या करेंगे, p goes to p dot, okay. So यहाँ पे हम लोग, क्योंकि हम लोग का कोई फील्ड नहीं है, प्रॉपर्टी नहीं है, तो हम लोग को क्या करना है, हम लोग को चेक करना है कि CategoryName जो है वो एग्जिस्ट है कि नहीं है। तो उसको हम लोग क्या करेंगे, मस्ट, और इसको हम लोग करेंगे एसिंक, और यहाँ पे हम लोग रखेंगे Category unique, ठीक है। और एक और हम रखेंगे विथ मैसेज, अगर ये unique नहीं है उस केस में हम लोग को यहाँ पे रिटर्न करना है CategoryName already exist, okay. अब ये Category unique जो है इसको हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पे हम लोग इसको राइट क्लिक करके और एक इसका method क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये हो गया हम लोग का प्राइवेट method. अब इसके अंदर हमारा क्या क्या है, ये हो गया हमारा क्रिएट कमांड, ठीक है, इसको हम लोग चेंज कर दे रहे हैं कमांड, और यहाँ पे हो जाएगा हमारा टोकन, ठीक है, कैंसिलेशन टोकन का टोकन हम लोग कर दे रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होगा, हम लोग को क्या चाहिए होगा, यहाँ पे जो आई यूनिट ऑफ वर्क है उसके थ्रू हम लोग एक और method यहाँ पे डालेंगे, उसको चेक करेंगे कि इज एक Category unique है कि नहीं है, ठीक है। तो उसको कैसे करेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग जाएंगे कॉन्ट्रैक्ट के अंदर और इसके अंदर आई Category रिपोजिटरी के अंदर एक और interface डिक्लेयर करेंगे जिसका नाम रखेंगे हम लोग टास्क, ठीक है। और यहाँ से इसको रिटर्न टाइप हम लोग रखेंगे बूलियन, तो बूल, और ये हो जाएगा हमारा इज Category unique, ओके। और इसके अंदर हमारा एक पैरामीटर आएगा, यानी कि जो नेम हम लोग भेजेंगे, इसको हम लोग कर दे रहे हैं स्ट्रिंग।
और ये हो जाएगा CategoryName, ठीक है। अब वापस आएंगे, अब यहाँ पे हमको आई यूनिट ऑफ वर्क चाहिए, तो आई यूनिट ऑफ वर्क जो है हम लोग यहाँ पे Fluent Validation है, तो इसके अंदर हम लोग जो चाहिए वो इसको हम लोग डिपेंडेंसी इंजेक्शन के थ्रू यूज कर सकते हैं। तो I unit of work, okay, I unit of work, और इसको हम लोग रखेंगे यूनिट ऑफ वर्क वेरिएबल, और इसको हम लोग राइट क्लिक करके, ठीक है, प्राइवेट वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए, और इसको हम लोग क्या करेंगे, अंडरस्कोर रीनेम कर देंगे, ठीक है। ये हो जाने के बाद अब हमारा क्या हो जाएगा, यूनिट ऑफ वर्क, यानी यहाँ पे हम लोग को क्या चाहिए, यहाँ पे लिखेंगे return I unit of work dot category dot is category unique, okay. और जो भी हमारा कमांड के थ्रू पैरामीटर आ रहा वो कमांड डॉट CategoryName, ठीक है। तो ये क्या करेगा, हमारा डेटाबेस के थ्रू validate करेगा कि भाई ये ऑलरेडी एग्जिस्ट है कि नहीं है, अगर है तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स, ऐसे रिटर्न करेगा ये। और ये हम लोग का Fluent Validation के थ्रू हम लोग यहाँ पे ऐड भी कर दिए, ठीक है। और सेम हम लोग का जो है, अब जब हम लोग आएंगे फीचर के अंदर, Category के अंदर, कमांड हैंडलर के अंदर, तो यहाँ पे हमारा एरर आ रहा है। क्यों आ रहा है, क्योंकि हम लोग को कंस्ट्रक्टर में यूनिट ऑफ वर्क पास करना, तो यहाँ से जो हमारा सेम यूनिट ऑफ वर्क जो है यहाँ से हम लोग इसको पास कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया कस्टम, हम लोग कैसे custom Validator भी यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं। तो ये हो गया हम लोग का custom Validator जिसको हम लोग यूज़ किए। अब हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर का जो प्रोजेक्ट है उसको सेटअप करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो उसके पहले please like and subscribe my channel, तो आने वाली सारी वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहेंगे। Thank you.